PIT के पहले quarter के result date आ गए और इस result date का काफी सारे लोग बहुती बेशबरी से इंतजार करें क्योंकि friends ये से 800 रुपे तक चला गया था और वहाँ से अभी 300 रुपे नीचे ट्रेड कर रहा है इस वज़े से काफी सारे retail investor भाई यहाँ पर फसे हुए तो और ओल इस बार भी Q1 के अगर हम result देखे तो result इसके बार बार अच्छे ही आते medium growth यानि की 18-20% के आसपास की ये company growth दिखा रही तो अभी फिलहल इतना गिरने के बावजुद ये से 50 के आसपास के PE ratio पर trade कर रहा है तो 26 जूलाई को KPAT Technology अपने पहले quarter के result पेश करेगा